दोस्तों, कुछ महीने पहले अमेरिका और भारत के एक संभावित डील को लेके एक बहुत बड़ा खबर था, जो बेसिकली अमेरिका के कंपनी के तरफ से निर्माण किया हुआ नेवल गन को लेके था। और दोस्तों, रिपोर्टों में यह भी दावा किया गया कि अमेरिका के द्वारा भारत को करीबन एक बिलियन डॉलर की लागत से इन नेवल गनों को सप्लाई करने को लेके अनुमति भी दे दिया गया था। पर दोस्तों, फिर खबर आया कि भारत की तरफ से अमेरिका से इन नेवल गनों को परचेज नहीं किया जाएगा और भारत की तरफ से इन गनों को खरीदने के जो इरादा है उसे स्क्रैप कर दिया गया है। बेसिकली दोस्तों, तब भारत अमेरिका से करीबन 13 मार्क 45 mod 4 127 मिलीमीटर के नेवल गनों को खरीदने को लेके बातचीत कर रहा था और इन गनों का इस्तेमाल भारत के द्वारा असल में अपने नेक्स्ट जनरेशन के डिस्ट्रॉयर मतलब विशाखापट्टनम क्लास के डिस्ट्रॉयर और कुछ नेक्स्ट जनरेशन के फ्रिगेट्स और अन्य जहाजों में किया जाना था। अब दोस्तों, रिपोर्टों में तो एग्जैक्टली किस कारण भारत की तरफ से इन डीलों को कैंसिल किया गया इसके बारे में जानकारी तो नहीं दिया गया है, लेकिन कुछ रिपोर्टों के मुताबिक भारत असल में मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत आगे बढ़ना चाहता था और इसी कारण के वजह से 127 मिलीमीटर के इन गनों को नहीं खरीदा, बल्कि नेवी के जहाजों में 76 मिलीमीटर के पुराने गनों को ही लगाने के इरादे के तहत आगे बढ़ा। और अब दोस्तों खबर आ रहा है कि भारत को और 76 मिलीमीटर गन का भी इस्तेमाल करने का जरूरत नहीं पड़ेगा और भारत अपने जहाजों में आने वाले समय में 127 मिलीमीटर का गन का भी इस्तेमाल करेगा और इसके लिए भारत को अमेरिका से गन खरीदने का भी जरूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि भारत के कंपनी भारत फॉर्ज की तरफ से एक ऐसे प्रोग्राम को आगे बढ़ाया जा रहा है जिसके अंतर्गत मेक इन इंडिया इनिशिएटिव में 127 मिलीमीटर के गनों को बनाया जाएगा। वहीं पे दोस्तों मीडिया रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि भारत की तरफ से अमेरिका से ये मार्क 45 गनों को इसलिए भी नहीं परचेस किया जा रहा है क्योंकि इन गनों का कीमत काफी अधिक है और दूसरी तरफ दोस्तों मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को भी प्रमोट करना है और इतने बड़े अमाउंट के डील के बावजूद अमेरिका के तरफ से भारत को इन गनों के टेक्नोलॉजी को लेके हामी नहीं भरा गया था। हालांकि दोस्तों अब अगर भारत अमेरिका के साथ ऐसे किसी डील के अंतर्गत आगे बढ़ता है तो मुझे नहीं लगता है कि अमेरिका उसमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को लेके हामी नहीं भरेगा। पर दोस्तों आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को जो उठाया गया उसे ही आगे बढ़ाते हुए नेवी के तरफ से कुछ प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के साथ ऐसे गनों को डेवलप करने को लेकर बातचीत किया गया और दोस्तों अब बताया जा रहा है कि इसमें भारत फॉर्ज की तरफ से एक इनिशिएटिव लिया गया है। और दोस्तों आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि भारत फॉर्ज भारत के एक ऐसे महत्वपूर्ण कंपनी है जो कि लंबे समय से डिफेंस सेक्टर में काम भी कर रहा है और कई तरीके के हथियारों को निर्माण करके आर्म फोर्सेस को सप्लाई भी कर चुका है। भारत फॉर्ज की तरफ से अब तक करीबन नौ अलग अलग आर्टिलरियों का डेवलपमेंट किया जा चुका है, जिसका रेंज 105 मिलीमीटर से लेके 155 मिलीमीटर तक है। और भारत फॉर्ज डिफेंस सेक्टर के कई सारे पब्लिक कंपनियों के साथ मिलकर भी ज्वाइंटली अलग अलग टाइप के हथियारों का निर्माण भी कर रहा है। अब ऐसे में दोस्तों आर्टिलरियों का निर्माण में अगर भारत फॉर्ज को इतना बड़ा सफलता मिला है तो इसी सफलता का इस्तेमाल करके और इसी एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करके आसानी से भारत फॉर्ज जैसे कंपनी नेवल गन को भी बना सकता है। और वहीं पे दोस्तों, भारत की तरफ़ से अगर आर्टिलरी निर्माण किया जाना संभव है तो नेवल गन उसके लिए कोई बड़ा बाधा नहीं होगा। दूसरी तरफ़ दोस्तों, ऐसे नेवल गनों को हर बार किसी अन्य देश से इंपोर्ट करना भी भारत के लिए सही नहीं है, क्योंकि रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन नेवी के बेड़े को करीबन 200 जहाजों के बड़े एक बेड़े में कन्वर्ट करने का तैयारी किया जा रहा है। और करंटली इसी समय जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तब भी भारत के अलग अलग शिपयार्ड में साठ से भी अधिक जहाजों का निर्माण का काम चल रहा है, जो कि आने वाले कुछ ही सालों के अंदर इंडियन नेवी के बेड़े में जुड़ेगा। इनमें कई सारे जहाज़ तो काफ़ी बड़े आकार के डिस्ट्रॉयर जैसे है, जबकि कई सारे जहाज़ ऐसे भी है जो कि छोटे आकार के जहाज़ है। और वहीं पे दूसरी तरफ़ दोस्तों देखा जाए तो छोटे आकार के जहाजों के इस तरीके के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए भारत के पास अपने खुद के 40 मिलीमीटर के नेवल गन तो है, लेकिन 40 मिलीमीटर के ऊपर के कैलिबर के गन भारत के पास नहीं है। और फ़िलहाल भारत को 40 मिलीमीटर के बाद 76 मिलीमीटर 100 मिलीमीटर 127 मिलीमीटर और 150 प्लस मिलीमीटर कैलिबर के गनों का ज़रूरत है। फ़िलहाल इंडियन नेवी के 76 मिलीमीटर के गनों के जरूरतों को ओटामलारा के गनों के द्वारा पूरा किया जाता है, जबकि इससे अधिक कैलिबर वाला जो गन है वो असल में 100 मिलीमीटर के ए के 100 रशियन ओरिजिन गन है। 127 मिलीमीटर के गन का इस्तेमाल इंडियन नेवी में नहीं होता है। हालाँकि दोस्तों, अब अगर 127 मिलीमीटर के गन का डेवलपमेंट किया जाता है तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इंडियन नेवी के पास भी अमेरिका के जैसे ताकतवर नेवल गन होगा। और दोस्तों, मेरा मानना यह है कि बड़े आकार के जहाजों में इससे भी अधिक ताकतवर और अधिक कैलिबर वाले गनों को इस्तेमाल करना चाहिए और खाली इस तरीके के नेवल गन नहीं, बल्कि एक ऐसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक गन के डेवलपमेंट के तरफ़ भी भारत को आगे बढ़ना चाहिए, जो कि फ्यूचर के एक रिक्वायरमेंट होगा। अब रिपोर्ट के मुताबिक भारत की तरफ़ से कई तरीके के रैमजेट प्रोपल्सन शेल्स को भी डेवलप किया जा रहा है। मतलब आने वाले समय में अगर भारत अपने खुद के रैपिड फायर नेवल गन का डेवलपमेंट करता है तो एक तरीके से लॉन्ग रेंज या फिर कहे तो एक्सटेंडेड रेंज शेल का भी आवश्यकता भारत अपने खुद के बलबूते पे पूरा कर सकेगा। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि ये जो नेवल गन के डेवलपमेंट का तैयारी भारत की तरफ़ से किया जा रहा है, ये अमेरिका के मुँह के ऊपर कितना बड़ा तमाचा होगा? और दोस्तों, अगर तब अमेरिका के द्वारा भारत को टेक्नोलॉजी दे दिया गया होता तो क्या भारत के लिए ये नुकसानदायक होता या फिर भारत तब भी अपने खुद के नेवल गनों के डेवलपमेंट करता? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।